Hi twelfties, welcome to Easy Way Commerce Classes. मैं हूं tabita और गाइस आज की इस वीडियो में हम लोग अपने NPO चैप्टर में से एक इंपॉर्टेंट टॉपिक करने वाले हैं जो कि हमारे एग्जाम में आता ही आता है, जिसका नाम है specific fund. So guys, specific fund में आपकी इसकी Presentation हमें क्वेश्चन में पूछी जाती है कि इसको किस तरीके से हम अपने इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट और बैलेंस शीट में कैसे दिखाते हैं। तो सबसे पहले स्टार्ट करने से पहले गाइस, अगर आप चैनल पर मेरे साथ पहली बार जुड़ रहे हो और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन को प्रेस करिए फॉर न्यू मोर वीडियोस। और यस, आप अपने डाउट इंस्टाग्राम पर आ, मुझे मैसेज कर सकते हो, Tabitamassey आईडी है, या फिर youtube पर कमेंट के थ्रू। अब हम बढ़ते हैं अपने Specific Fund की तरफ। Specific Fund होता क्या है गाइस? बेसिकली NPO में बहुत सारे फंड्स मिलते हैं, यानी कि उनको पैसा मिलता है, लेकिन कुछ फंड ऐसे मिलते हैं जो पर्टिकुलरली उसी पर्पस में यूज किए जाते हैं, उन्हें Specific Fund कहते हैं। इन्हें रिस्ट्रिक्टेड फंड भी कहते हैं, यानी कि रिस्ट्रिक्ट हो रखा होता है ये फंड उसी पर्पस के लिए। जैसे बिल्डिंग बनाने के लिए फंड मिला तो वो बिल्डिंग फंड कहलाता है, ठीक है। कोई और अदर स्कूल बनाने के लिए फंड मिला तो वो स्कूल फंड कहलाएगा। तो यानी कि उसका एक स्पेसिफिक पर्पस है और उसे वहीं पर यूटिलाइज कर सकते हैं, उसके अलावा कहीं और उसे यूज नहीं करना। यहाँ पर गाइज मैंने इसका जो एग्जाम्पल लिया वो है स्पोर्ट्स फंड, यानी कि वो पर्टिकुलरली हमें स्पोर्ट्स के कामों के लिए फंड मिल रखा है, राइट। दूसरी चीज गाइज, इसमें काफी सारी चीजें होती हैं, यानी कि आपको स्पोर्ट्स फंड आपका बिगिनिंग में कितना पड़ा था, पांच लाख रुपए पड़ा था। अब एक खास बात बता देती हूँ गाइज, जो भी हमारा Specific Fund होता है इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट में इसका कोई ट्रीटमेंट नहीं होता, इसका ट्रीटमेंट होता है बैलेंस शीट में, क्योंकि ये एक लाइबिलिटी की तरह ट्रीट किया जाता है NPO के लिए। तो इसका जो भी ट्रीटमेंट रहेगा वो हम बैलेंस शीट में करेंगे, लेकिन इससे रिलेटेड कितनी आइटम्स होती हैं समझते हैं। देखो, एक होता है स्पोर्ट्स फंड ऑन अ फर्स्ट अप्रैल, हमें कितना मिल रखा है गाइस, पांच लाख रुपए। इसके अलावा उन्होंने बोला कि स्पोर्ट्स फंड इन्वेस्टमेंट कितनी है, पांच लाख। अब ये क्या भला है भाई, तो क्या होता है कि जितने का हमें फंड आता है हम वो पैसा बजाय अपने बैंक में रखने के हम उस पैसे को इन्वेस्ट कर देते हैं, ताकि उस इन्वेस्टमेंट से अच्छा खासा इंटरेस्ट कमा सके। बैंक से तो एक पर्टिकुलर सिक्स परसेंट का इंटरेस्ट मिलेगा, लेकिन वही इन्वेस्टमेंट करने से हमारी इनकम बढ़ जाती है। तो उन्होंने क्या किया, इसी फंड को गाइज इन्वेस्ट कर दिया, तो वो क्या बन गया, स्पोर्ट्स फंड इन्वेस्टमेंट बन गई, राइट। अब जो ये इन्वेस्टमेंट थी इससे हमें मिला इंटरेस्ट, तो उसे हमने क्या कहा, interest on sports fund investment, यानी कि हमें इंटरेस्ट मिली, इनकम मिली। उसके बाद है डोनेशन फॉर स्पोर्ट्स फंड, यानी कि आपको और थोड़ा पैसा मिल गया डोनेशन का, किस काम के लिए, स्पोर्ट्स फंड, यानी कि इसी काम के लिए। इसके बाद आपने स्पोर्ट्स प्राइज अवार्ड करे, यानी कि प्राइजेस डिस्ट्रीब्यूट करें। इसके अलावा आपका स्पोर्ट्स फंड में कुछ खर्चे भी हुए, ठीक है, तो वो दोनों खर्चे आ गए। अब कैसे प्रेजेंट करना है, तो सबसे पहले गाइस आपका जो स्पोर्ट्स फंड है आप वो यहाँ पर लिख दोगे ठीक है, कहाँ पे लिखना है? आपके balance sheet as on dated, liability amount, asset amount और लाइबिलिटी साइड आएगा ये अमाउंट कितना है? पांच लाख रुपए। आप चाहे तो यहाँ पे ओपनिंग मेंशन कर सकते हो क्योंकि ओपनिंग का बैलेंस गिवन है। इसके साथ अब आपके पास जो डोनेशन आपको मिली है, कितनी मिली है? तो add donation for sports fund पचास हजार, प्लस आपने जो इंटरेस्ट कमाया वो कितना है? ये भी इंटरेस्ट गाइस, खास बात ये है कि ये इंटरेस्ट जो आपको स्पोर्ट्स फंड से मिला है ये भी स्पोर्ट्स फंड के काम में ही यूटिलाइज किया जाएगा और कहीं नहीं। तो यानी कि ये जो एक लाख रुपए हमने इंटरेस्ट का कमाया ये सिर्फ इसी काम में यूटिलाइज किया जाएगा। तो अब हमारे पास टोटल पैसा हो गया साढ़े छह लाख रुपए, राइट। अब इसके अगेंस्ट हमने खर्चे दो करे हैं। पहला हमने स्पोर्ट्स प्राइज अवार्ड किया, ठीक है, कितना है बीस हजार, और उसके अगेंस्ट हमने एक्सपेंसेस भी करें, सो एक्सपेंसेस भी हम माइनस करेंगे थर्टी थाउजेंड। तो यानी कि ये अगर माइनस होगा तो फाइनल टर्म गाइस सिक्स लाख बाहर आ जाएगी, ठीक है। तो यानी कि हमने इसको भी दिखा दिया, पाँच लाख को भी दिखा दिया, हमने इंटरेस्ट को भी दिखा दिया, ऐड किया, डोनेशन को भी ऐड किया और एक्सपेंसेस को हमने लेस कर दिया। अब बस हमारे पास एक चीज़ रह गई, that is the sports fund investment. Investment हमारा एसेट होता है, तो स्पोर्ट्स फंड इन्वेस्टमेंट हमारे एसेट साइड अपेयर हो जाएगा कितना, फाइव लाख रुपीज। तो इस तरीके से हम Specific Fund का ट्रीटमेंट करते हैं जो कि बहुत आसान है। आई होप आप लोगों को इजीली समझ आ गया होगा कि जो इन्वेस्टमेंट है वो आपका एसेट बन जाता है, बाकी सारी चीज़ों का ट्रीटमेंट आपकी बैलेंस शीट के लायबिलिटी साइड होता है, जिसमें आपको पैसा मिल रहा है वो आप प्लस कर देते हो और जहां पर पैसा जा रहा है आपके पास से माइनस कर देते हो, राइट। इसके साथ साथ गाइस एक और कंसेप्ट होता है जनरल फंड का। जनरल फंड हमारे लिए लायबिलिटी होती है, नॉर्मल है कि भैया लायबिलिटी है, लेकिन उस, उसके अगर अगेंस्ट आपने इन्वेस्टमेंट कर रखी है वो आपका एसेट होता है। लेकिन खास बात यह है कि जनरल फंड से होने वाला जो, मतलब आपने जो इन्वेस्टमेंट करी है उससे होने वाली इनकम आपकी इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट में इनकम साइड आती है। जैसे यहाँ पर इसका इंटरेस्ट प्लस कर दिया ना आपने, अगर यहाँ पे जनरल फंड इन्वेस्टमेंट होता और उसके अगेंस्ट आपको इंटरेस्ट मिलता तो वो यहाँ नहीं आता। जनरल फंड में आप क्या करते हो, वो एज अ इनकम ट्रीट किया जाता है, लेकिन Specific Fund में ये सारी चीज़ हमारी लाइबिलिटी बन जाती है। तो खास बात यह है कि अभी आपको यही पढ़ना है। जनरल फंड एक बहुत ईजी सा कंसेप्ट है, आप बहुत आसानी से उसे समझ सकते हो। उसमें भी इन्वेस्टमेंट यहाँ आती है, जनरल फंड यहाँ आता है, लेकिन उससे रिलेटेड अगर आपको इनकम होती है तो वो आपके इनकम एंड एक्सपेंडिचर में आती है, बस यही डिफरेंस है। बाकी फुल आपको आई होप ये चीज़ समझ आई होगी। अगर फिर भी कोई क्वेरी है, कोई डाउट है तो आप कमेंट के थ्रू पूछ सकते हो। Thank you.